Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतर तरीके से चल रहा होगा, किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा और आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतर तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि लास्ट वीक हम लोगों ने the bio pinpoint season two की क्लास को नहीं परफॉर्म कर पाए थे, लेकिन दोस्तों किसी कारणवश, जैसा कि आप लोग जानते हैं, रमजान की वजह से Aamir Sir व्यस्त थे, इसलिए क्लास एक हफ्ते के लिए रोकी गई थी। लेकिन आज मंडे से आपकी PINPOINT SEASON 2 की क्लास को लगातार कंटिन्यू किया जाएगा आठ बज के पैंतालीस मिनट पर। रमजान के महीने तक ये क्लास आपकी आठ बज के पैंतालीस मिनट तक चल, पर चलेगी और रमजान के एंड अप होने पर, ईद मना लेने के बाद ये क्लास आपकी पुनः उसी समय चलेगी जिस समय चला करती थी 7:30 पर या 7:45 पर। तो एक महीने नहीं बल्कि 20 दिन आप सभी लोगों को मेरे साथ मैनेज करना होगा आठ बज के पैंतालीस मिनट पर, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि मैंने एक नया बैच लॉन्च किया है, फ्रेश न्यू बैच आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसकी वजह से मेरी डेढ़ घंटे की शाम की व्यस्तता हो गई है और रमजान होने के कारण जब रोजा इफ्तार होता है तो उसके बाद ही क्लास संभव हो पाती है। लेकिन जैसे ही ये चीजें पूरी हो जाएँगी वैसे ही हम अपनी टाइमिंग को ध्यान में रखते हुए आपकी PINPOINT की क्लास 7:45 पर ला देंगे और हम सभी लोग फिर से उसी जोश के साथ, उसी जज्बे के साथ अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे PINPOINT SEASON 2 की। जैसा कि आप जानते हैं PINPOINT SEASON 2 की आज 83 क्लास है, इससे पहले लगभग 82 क्लासेस आप तक पहुँच चुकी हैं। इसकी सेंचुरी आने से पहले आप सभी लोग पूरी तरीके से तैयार रहिएगा कि bio PINPOINT SEASON 2 की क्लास आपकी कॉपी में पूरी तरीके से मेंशन होनी चाहिए। अगर आपने इसे अपनी कॉपी में नोट नहीं किया तो समझ जाइएगा कि आपने अपने पैर पर कुल्हाड़ी नहीं बल्कि फावड़ा से वार किया है। दोस्तों, कुल्हाड़ी से वार की जाती है तो ना जाने कभी अंगूठा बच जाता है तो कभी अंगुलियाँ बच जाती हैं, लेकिन फावड़े से जब वार होता है तो आपका पूरा का पूरा पांव में उपस्थित सारी फिंगर्स गायब हो जाती हैं। Same situation, same condition depends on your examination. आपके एग्जामिनेशन की उहापोह हो रही है, आपके वैकेंसीज के अनाउंसमेंट रेडी हो रहे हैं। अगर अभी तक आप लोग नहीं जागे हैं तो हम आपको आर्थोप्टेरा में रखें या फिर हम आपको होलोमेटाबोला में रखें या फिर हम आपको आप बताएँ तो हेट्रोमेटाबोला में रखें।
दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप सभी के लिए न्यू बैच लॉन्च किया गया है, जिसमें मॉर्निंग में क्लासेस टैक्सोनॉमी की चल रही हैं। आज टैक्सोनॉमी में हमने इन्फ्लोरेसेंस के टर्मिनोलॉजी पर बात की और इन्फ्लोरेसेंस के टर्मिनोलॉजी में आज हम लोगों ने सीखा बेहतरीन तरीके से रेसिमोस के बारे में, और हमने सीखा साइमोस के बारे में, और हमने सीखा स्पेशल टाइप के इन्फ्लोरेसेंस के बारे में। रेसिमोस का हमने पूरी तरीके से पोस्टमार्टम किया और पोस्टमार्टम करते हुए उसमें क्या होता है रेसिम, क्या होता है कैटकिन, क्या होता है स्पैडिक्स, क्या होता है स्पाइकलेट, इन सभी पर हम लोगों ने विशेष में चर्चा की और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को वो सारे पॉइंट याद होंगे जो हम लोगों ने चर्चा की थी। अगर कोई हमसे पूछ ले स्पाइकलेट में कौन आता है, स्पाइक में कौन आता है, स्पैडिक्स में कौन आता है, रेसिम में कौन आता है, कैटकिन में कौन आता है, तो मुझे पूरी तरीके से पूरा अंदाजा है कि आप सभी लोग उसका आंसर करने में सक्षम होंगे। जो लोग कंपटीशन से बिलोंग करते हैं, जिनका मानना है कि कंपटीशन सच में आसान नहीं होता है, उनके लिए सिलेबस कवर करना बहुत मुश्किल होता है। जो जितना पढ़ता है उसका उतना पढ़ने का मन करता है, उसके अंदर शांति घर कर जाती है। जो कम पढ़ता है उसका कम पढ़ने का मन करता है और उसके अंदर अशांति घर कर जाती है। शांति और अशांति में इतना फर्क होता है कि शांति समुद्र से शालीनता लाती है और परिणाम दे करके आपको अलविदा कहती है। अशांति हमेशा दिल में उमड़ती रहती है, लेकिन अशांति का रास्ता भी शांति की तरफ होता है। एक बेस्ट कंपटीटर की यह पहचान होनी चाहिए कि जब वैकेंसी अनाउंस हो तो उसका 50% सिलेबस तैयार होना चाहिए। आपको अपने को पूछना चाहिए, अपने से सवाल पूछना चाहिए कि क्या मैं बेस्ट कंपटीटर हूं? अगर आप सच में बेस्ट कंपटीटर हैं तो आपके सवाल का जवाब यही होगा कि आपका 50% सिलेबस तैयार है। जिन लोगों का 50% सिलेबस तैयार होता है उनको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक पाता। लोग कहते हैं सिलेक्शन लेना सच में बहुत आसान होता है, इसके लिए एक ही काम करना पड़ता है, 6 से 8 महीने में अपने सिलेबस को कवर करना होता है। अगर आपने सिलेबस को कवर कर लिया तो आपको सिलेक्शन से कोई रोक नहीं सकता है। अगर सिलेक्शन लेना है तो सिलेबस को कवर करना है। अगर आपने सिलेबस से अपना मन हटाए रखा और सिलेबस को कंप्लीट नहीं किया तो सिलेक्शन लेना सच में टेढ़ी खीर है। ये किसी के जज्बात से, किसी के चेहरे से नहीं आता, हमेशा सिलेक्शन कठिन परिश्रम से आता है। वो कठिन परिश्रम आप पिछले पाँच साल से कर रहे हैं वो मैं नहीं जानता, लेकिन इतना जरूर जानता हूँ कि अगर आप वो कठिन परिश्रम पिछले छह महीने से कर रहे हैं और वैकेंसी अनाउंस होने के पहले आपने परिश्रम करना शुरू कर दिया है तो आपको सिलेक्शन से कोई रोक नहीं सकता है, और अगर नहीं शुरू किया है तो सिलेक्शन कोई करवा नहीं सकता है। इसलिए जागो दोस्तों, जागो और फटाफट अपने सिलेबस को अपने टेबल के सामने चिपकाओ कि आपके सिलेबस में बॉटनी में ये है, जूलॉजी में ये है, TGT का सिलेबस, पिछले साल का क्वेश्चन पेपर, आज के आज ये कार्यक्रम शुरू कर दो, क्योंकि आने वाले दिन शुभ समाचार लेकर आने वाले हैं और आपकी वैकेंसी अनाउंस होने वाली है। वैकेंसी कितनी भी क्यों ना हो, लेकिन मेरिट का एक क्राइटेरिया होता है कि अगर वैकेंसी कम होगी तो मेरिट 95 होगी, अगर वैकेंसी ज्यादा होगी तो मेरिट 90 होगी, अगर और कम होगी तो मेरिट 100 होगी। आपको बस इसी पर फाइट करना है कि हमारा टारगेट 100 पार करना है और 100 पार करेंगे तो वैकेंसी चाहे जितनी होगी आपका सिलेक्शन होगा। हम नहीं चाहते कि पुरानी कहानियाँ फिर आपसे दोहराई जाएँ और आपके सामने वही कंडीशन आए जो न जाने कितने डिकेड से चल रही है। आज से नहीं, आप पाँच वर्ष से तैयारी कर रहे हैं, एक बार नहीं आपने चार-चार बार एग्जाम दिया है, लेकिन सिलेक्शन नहीं हुआ। उसकी वजह क्या थी? सिलेबस का इनकम्प्लीट होना। तो सबसे पहले बेस्ट कंप्लीटर बनो, आज के आज सिलेबस को बिल्कुल स्क्रॉल कर दो टेबल के सामने, नहीं नोट किया है तो नोट करो बैठ करके, दो घंटे लगेगा, ढाई घंटे लगेगा, कम से कम पता तो चलेगा पढ़ना तुम्हें क्या है। अगर पढ़ना जान जाओगे तो पढ़ाने के लिए Aamir Sir है, आपको एक एक टॉपिक डिटेल में कंप्लीशन कराते हैं। नए बैच के साथ हमने अपनी क्लासेस को शुरू किया है और आपसे उम्मीद करता हूँ कि अभी तक अगर आप किसी कारणवश बैच नहीं जुड़ पाए हैं तो आप सभी लोग TGT, PGT, LT biology के स्टूडेंट हैं। अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं, आपका सपना हो गया है कि इस बार सिलेक्शन होना चाहिए, तो हमने 120 से 140 डेज का एक बैच लॉन्च किया है, जिसे हम लोग माइंड मैप ऑफ, जिसे हम लोग माइंड मैप ऑफ 120 या 140 डेज के लिए लॉन्च किया गया है। और इसके सहायता से हम पूरी कोशिश करेंगे कि आने वाले चार से पाँच महीने में आपका कोर्स बाइंड अप हो और आप जो एग्जाम दें उसमें सिलेक्शन हो। दोस्तों, ये कोर्स मेरा 120-140 दिन का है, इतने दिन में हमें सिलेबस को कवर अप करना है, लेकिन आप इस बैच में तब तक जुड़े रहेंगे जब तक आपका TGT का एग्जाम नहीं होगा, जब तक आपका एलटी का एग्जाम नहीं होगा, जब तक आपका PGT का एग्जाम नहीं होगा, तब तक आप इस क्लास से जुड़े रहेंगे और इस क्लास के माध्यम से अपनी तैयारी को बेहतर आयाम देते रहेंगे। इसलिए देर नहीं करना है। सभी लोगों को 8756703588 पर join TGT, PGT, LT biology लिखकर भेजना है और अपनी क्लास से फटाफट जुड़ना है। एक बात और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिस दिन आपका एडमिशन होगा, जिस दिन से आपका एडमिशन होता है, उस दिन से मैं 100% श्योर हूं कि आपकी पढ़ाई 7 से 8 घंटे होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि मैं आपकी क्लासेस लगभग साढ़े चार घंटे की कंटिन्यू कर रहा हूं। मॉर्निंग में पहली क्लास आपकी चल रही है साढ़े आठ बजे, जिसे हम लोग टैक्सोनॉमी के नाम से जानते हैं। इवनिंग में आपकी क्लास चल रही है छह बज के पैंतालीस मिनट पर, जिसे हम लोग कॉर्डेटा के नाम से जान रहे हैं। आपको पता है टैक्सोनॉमी और कॉर्डेटा एग्जाम के क्या हैं? ये एग्जाम के आप कह सकते हैं कि ये एग्जाम के अलमंड हैं, मतलब ये एग्जाम के बादाम हैं। अगर इनको आपने बेहतर तरीके से तैयार कर लिया तो समझ जाइएगा कि आपके अंदर कभी कमजोरी नहीं आएगी, क्योंकि सारा कंपटीशन, सारा कंपटीटर इन्हीं टॉपिक से डरता है और हम नहीं चाहते कि आप इन टॉपिक से डरें। हर बच्चे को आता है डाइजेशन के बारे में क्वेश्चन पूछिए, आंसर कर लेता है। हर बच्चे को आता है रिस्पिरेशन के बारे में पूछिए, क्वेश्चन कर लेता है। ब्लड सर्कुलेशन पूछिए, क्वेश्चन कर लेता है। इंडोक्राइन पूछिए, क्वेश्चन कर लेता है। अगर एक क्वेश्चन उठा करके कॉर्डेटा से पूछ दीजिए तो उसकी नानी याद आती है। अगर किसी से पूछ लो, पूछ लीजिए, सिर्फ इतना पूछ लीजिए कि ये स्कोलियोडॉन, ये जो स्कोलियोडॉन है ये किस क्लास को बिलोंग करता है, सब लोगों के तोते उड़ जाते हैं। और आप लोग बताने की कोशिश करिएगा स्कोलियोडॉन किस क्लास को बिलोंग करता है, टेल मी फास्ट, फटाफट बताने की कोशिश करिएगा कि स्कोलियोडॉन किसको बिलोंग करता है। कुलदीप गंगवार जी, रुबीना जी, शिवांशी जी, अभिषेक यादव जी, नवीन वर्मा जी, उपासना चौहान जी, जयवीर सिंह जी, शालिनी जी, जीपी लोधी जी, अनुकृति सिंह जी। देखिए अनुकृति सिंह का आंसर आया है और अशोक कुमार यादव का आंसर बहुत अच्छे। देखो कार्टिलेजिनस लिख रहे हैं, कॉन्ड्रिक्थिस होता है जिसे अनीता यादव ने बेस्ट आयाम दिया है, बहुत अच्छी। और अभिषेक यादव लिख रहे हैं कॉर्डेटा को बिलोंग करता है। अशोक या अभिषेक यादव का क्वेश्चन का क्वेश्चन कैसा था, आप कहां रहते हो, तो पता चला इंडिया में रहते हैं। इंडिया में कहां रहते हो, उत्तर प्रदेश में रहते हैं। उत्तर प्रदेश में कहां रहते हो, तो बताएंगे उत्तर प्रदेश में रहता हूं अंबेडकर नगर में। फिर पूछेगा अंबेडकर नगर में कहां रहते हो, तब जाके अपना गांव का नाम लेंगे। सेम कंडीशन ऐसी है कि आपसे कोई पूछे कहां रहते हो, आप बताओगे घर में रहते हैं। कोई पूछे घर कहां है तो बताओगे मंदिर के सामने है। तो कोई पूछेगा दोनों कहां है तो बताओगे आमने सामने है। सामने वाला चुप। वही सेम कंडीशन यहां पर है, कहां रहते हो तो वही कंडीशन है। स्कोलियोडॉन किसको बिलोंग करता है, कॉन्ड्रिक्थिस को बिलोंग करता है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ये कॉर्डेट है, और कॉर्डेट का मतलब आप समझते हैं, कॉर्डेट का मतलब समझते हैं, कॉर्डेट जिसका तैयार, जिसका टैक्सोनॉमी तैयार, जिसका नॉन कॉर्डेट तैयार, जिसका लोअर बॉटनी तैयार, जिसका ह्यूमन फिजियोलॉजी तैयार, जिसका प्लांट फिजियोलॉजी तैयार, जो छह टॉपिक का मास्टर हो उसका सिलेक्शन क्यों नहीं होगा? अपने से पूछ के देखो, क्या आप इन छह टॉपिक्स के मास्टर हैं? फटाफट बताने की कोशिश करिएगा, क्या आप इन छह टॉपिक के मास्टर हैं? अगर आप इस छह टॉपिक के मास्टर हैं तो आपको सच में सिलेक्शन लेने से कोई रोक नहीं सकता है।
क्लियर? उम्मीद करता हूं यहां तक की बातें आप सभी के क्लियर। तो दोस्तों ये तीन क्लासेस, पहली क्लास, दूसरी क्लास, तीसरी क्लास आठ बज के पैंतालीस मिनट पर एवोल्यूशन के टॉपिक पर चल रही है। आप सभी लोग अभी तक बैच से नहीं जुड़े हैं तो सभी लोग शीघ्र बैच से जुड़ने की कोशिश करें, क्योंकि आज से आपकी क्लासेस हमने एप्लीकेशन पर लेना शुरू कर दिया है। अभी तक हमने यूट्यूब पर क्लास लेकर के आपको बताना चाहा कि आप सभी लोग परिचित हो जाएं कि आपकी क्लासेस कंटिन्यू हो गई हैं। तो दोस्तों बैच से जुड़ने के लिए 8756703588 पर ज्वाइन बायो लिख करके भेजें और एडमिशन में देरी बिल्कुल ना करें और कोई आशा ना रखें कि कोई डिस्काउंट होगा या कोई ऑफर आएगा। नो दोस्तों, कोई ऑफर नहीं आएगा। 6018 रुपए आज एडमिशन लेंगे तब भी लगेगा, रात को 1 बजे लेंगे तब भी लगेगा, कल दोपहर में लेंगे तब भी लगेगा, 10 दिन बाद लेंगे तब भी लगेगा, एक महीने बाद लेंगे तब भी लगेगा। तो वाई वो वेस्ट योर टाइम? तो आप लोग अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं? फास्ट एंड फास्ट बैच से जुड़े, क्लास को कंटिन्यू करें। एक सपना माँ बाप ने देखा है, भाई बहन ने देखा है, आपने स्वयं देखा है, उसको पूरा करने की कोशिश करें। सपना तभी पूरा होता है जब सपने पर कोई काम होता है। अगर सपने पर कोई काम नहीं होगा तो किसको अच्छा नहीं लगता है? अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छी गाड़ियों में घूमना, एसी के सामने, कूलर के सामने सोना किसको नहीं पसंद है? एवरीवन लाइक्स दिस, हर किसी को पसंद है। जिसने इस पसंद के साथ साथ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दिया वो समझ जाइए फ्यूचर में वो कर सकता है जो आसानी से नहीं होता है। क्लियर? उम्मीद करता हूं कि यहां तक की बातें आप सभी लोगों को क्लियर। मॉर्निंग में 8:30 बजे टैक्सोनॉमी, इवनिंग में कॉर्डेटा, उसके बाद पिन पॉइंट की क्लास आपकी मंडे टू फ्राइडे के रूटीन पर चल रही है। उम्मीद करता हूं कि इस टाइम टेबल से आप सभी लोग परिचित होंगे, इस टाइम टेबल से आप सभी लोग परिचित होंगे अपनी क्लास के टाइम टेबल से। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, उम्मीद करता हूं एवोल्यूशन से संबंधित ये पहला प्रश्न आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से जवाब देंगे। जवाब देने की कोशिश करिएगा, सभी लोग बेहतरीन तरीके से आंसर करिएगा। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी स्क्रीन पर, और मुझे पूरी तरीके से अंदाजा है कि आप सभी लोगों का बिल्कुल बेहतरीन आंसर आएगा। टेल मी फास्ट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा। देखते हैं आप में से कितने लोगों का बेहतरीन आंसर आता है, फटाफट बताइएगा। क्लियर टू ऑल? क्लियर? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा। जी, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने आंसर किया होगा। द विंग ऑफ बर्ड्स कहा जा रहा है, wing of bird and wing of insect. यही देखिए, इंसेक्ट क्या है? आर्थ्रोपोडा। बर्ड क्या है? कॉर्डेटा।
बर्ड क्या है? कॉर्डेटा। तो जो विंग्स ऑफ बर्ड है, विंग्स ऑफ इंसेक्ट है, दोनों क्या हैं? दोनों अलग-अलग हैं, दोनों सेम नहीं है। जब दोनों सेम नहीं है तो इसका आंसर होगा analogous structure and represent convergent evolution. हमने बताया था जब दोनों सेम होते हैं तो उसे बोलते हैं होमोलॉगस, और जब दोनों सेम नहीं होते हैं तो उसे बोलते हैं एनालॉगस। जब एनालॉगस बोलते हैं तो इसके एवोल्यूशन को क्या बोलते हैं? तो आप लोग बताएँगे इसके एवोल्यूशन को बोलते हैं किस नाम से बोलते हैं? तो आप बताएँगे कन्वर्जेंट एवोल्यूशन के नाम से बोलते हैं। किस नाम से बोलते हैं? कन्वर्जेंट एवोल्यूशन के नाम से बोलते हैं। और उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों का सी आंसर करेक्ट होगा। Origin different, function same, option C right, बिल्कुल करेक्ट। जितने लोगों ने आंसर किया है सी, सभी लोगों का आंसर सी 100% करेक्ट है। क्लियर? ऐसे ट्रिक मारिएगा, ऐसे कॉन्सेप्ट डेवलप करिएगा कि यहाँ से कभी आपके क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। The similarity of bone structures in the four limbs of many vertebrates, best best question है, जवाब दीजिएगा, देखते हैं आप में से कितने लोगों का आंसर सही आता है। The similarity of bone structure in the four limbs of many vertebrates is an example of, four limbs of many vertebrate is, many vertebrates के फोर लिम्स जो हैं वो किसके एग्जाम्पल हैं? टेल मी फास्ट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों के आंसर आ रहे होंगे, फटाफट बताने की कोशिश करिएगा। जी लगभग सभी लोगों के आंसर आ रहे हैं। A is the right answer, this is the homology. ये क्या है दोस्तों? होमोलॉगी है। कहाँ से पकड़ा? हम लोगों ने पकड़ा यहाँ से कि कह रहा है कि मेनी वर्टिब्रेट्स, सभी वर्टिब्रेट की बात कर रहा है, इसका मतलब ये होमोलॉगस की बात कर रहा है, होमोलॉगी की बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 आपकी स्क्रीन पर। The forces that that initiates evolution, वो फोर्स कौन है? The force that initiate evolution, वो कौन से फोर्स हैं जो एवोल्यूशन को इनिशिएट करते हैं? वो कौन से फोर्स हैं जो एवोल्यूशन को इनिशिएट करते हैं? और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा। किस फोर्स के कारण एवोल्यूशन इनिशिएट हुआ है? और आप लोगों का आंसर बेहतरीन आंसर आना चाहिए कि सर अगर एवोल्यूशन की कोई वजह है तो वो है वेरिएशन। यही एक फोर्स है जिसने इनिशिएट किया है इवोल्यूशन को। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था लेकिन कॉन्सेप्चुअल था। अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाते तो आप सभी का आंसर आता वेरिएशन। क्या आंसर आता? Variation is the right answer. सभी लोगों का सही आंसर आएगा variation. Next question is vestigial organ. इसमें से कौन सा है जो वेस्टिजियल आर्गन है? बताने की कोशिश करिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। इसमें से कौन है जो वेस्टिजियल आर्गन है? फटाफट बताइएगा, इसमें से कौन है जो वेस्टिजियल आर्गन होता है? टेल मी फास्ट।
उम्मीद करता हूं सभी लोगों का सही आंसर आएगा। इज अ वेस्टिजियल ऑर्गन, इसमें से कौन है जो वेस्टिजियल ऑर्गन है? मुझे पूरी तरीके से उम्मीद है कि आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा। वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, आप सभी लोग आंसर कर रहे होंगे vermiform appendix is a vestigial organ. बहुत अच्छे, very good, excellent. Next question पर चलते हैं। Fifth number question, most most important. The earliest zoologist time period among the following is, इसमें से कौन है जो अर्लीस्ट जूलॉजिकल टाइम पीरियड में आता है? अर्लीस्ट पहले कौन आता है, आप लोगों को बताने की जरूरत है। पहले कैम्ब्रियन आता है या पहले परमियन आता है या पहले जुरासिक आता है या पहले क्वाटनरी आता है, बताने की कोशिश करिएगा। इसमें पहले कौन आता है, सबसे पहले कौन आता है? देखिए अंकिता मौर्य का आंसर आया है सर कैम्ब्रियन आता है, बहुत अच्छी। और मंजू कुमारी बता रही है सर जुरासिक आता है। मंजू जी कहां हैं आप? दौर कुछ लोग बता रहे हैं परमियन आता है। इतने गंदे सड़े लोग हैं कि सबसे पहले कौन आता है? सबसे पहले कैम्ब्रियन आता है। याद कर लो पूरा जूलॉजिकल टाइम स्केल, जिसका जूलॉजिकल टाइम स्केल याद होता है उसका सिलेक्शन होता है। अभी तक सिलेक्शन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि आपको जूलॉजिकल टाइम स्केल याद नहीं था। जिसको पॉलिटी में, जिसको पॉलिटी में प्रियम्बल याद हो जाता है वो लड़का जीएस का मास्टर बन जाता है। अब अपने से सोच के देखिए, क्या आप लोगों को प्रियम्बल याद है? क्या आप लोगों को प्रियम्बल याद है? आप कहेंगे नहीं सर, इसीलिए तो दोस्तों आज तक सिलेक्शन नहीं हुआ। आप अपने से पूछ के देखिए, जूलॉजिकल टाइम स्केल याद था इसके पहले? तो आंसर आएगा नहीं सर, नहीं याद था, इसीलिए सिलेक्शन नहीं हुआ। सिलेक्शन लेने के लिए कुछ चीजें हैं, जैसे कहते नहीं पंडित जी पूजा में बैठाने के पहले आपसे कुछ जरूरी बातें करते हैं कि आपको ऐसे ड्रेस में बैठना है, ये लेकर बैठना है, ये सारे कुछ कार्यक्रम होते हैं। ऐसे सिलेक्शन के भी कार्यक्रम होते हैं। जिस दिन जूलॉजिकल टाइम स्केल याद, उस दिन सिलेक्शन। अब सोच लो कि आपको कब याद होगा, जब याद होगा तभी सिलेक्शन होगा। और जीएस में जब आना, अगर आपको प्रियम्बल याद हो जाएगा तो समझ जाना पॉलिटी के दादा हैं आप। और अगर इकोनॉमी में सारी पंचायत व्यवस्थाएं याद हो जाएं या सारे टैक्स याद हो जाएं कि कौन सा डायरेक्ट है कौन सा इनडायरेक्ट है, सारे कॉन्सेप्ट आपको समझ जाएं, पक्का समझ लेना कि तुम्हारा जीएस अच्छा है। केवल यह जानने से नहीं होता कि जापान की राजधानी क्या है, भारत की राजधानी क्या है। कुछ चीजें हैं जिनको आप इग्नोर नहीं कर सकते। आज तक जिन बच्चों का जियोलॉजिकल टाइम स्केल याद है वो बच्चा तैयारी नहीं कर रहा है, सब सेलेक्ट हैं। आप भी अपनी कैटेगरी को बढ़ाइए और अपने सिलेक्शन वाले लेवल को पहुंचिए। क्लियर?
जी प्रियंका वर्मा जी याद है सर जियोलॉजिकल टाइम स्केल। तो भंडारी मौर्य जी, राखी मौर्य जी, अगर टाइम स्केल याद है तो अपना नाम लिख लीजिए कि इस बार सिलेक्शन से कोई रोकने वाला नहीं है। और नहीं याद है तो चुपके चुपके आज ही याद कर लीजिए और कल ही से सिलेक्शन वाले कैटेगरी में पहुंच जाइए, नहीं तो सब गड़बड़ हो जाएगा। कल ही से सिलेक्शन वाली कैटेगरी में पहुंचना है। द एक्सपेरिमेंट दैट सिमुलेट, देखिए simulated exact copy, the experiment that simulated condition thought to be present on the early earth. कौन सा एक्सपेरिमेंट था जो एग्जैक्ट कॉपी था, साइमुलेटेड कंडीशन थी, थॉट टू बी प्रेजेंट, जिसे प्रेजेंट किया गया था किस पर, अर्थ पर। वो कौन सा एक्सपेरिमेंट था बताने की कोशिश करिएगा। और सभी लोगों का आंसर आ रहा है मिलर और यूरे का एक्सपेरिमेंट था। किसका एक्सपेरिमेंट था? मिलर और यूरे का एक्सपेरिमेंट था। C is the right answer. Miller और यूरे का एक्सपेरिमेंट था जो साइमुलेटेड था। और आप लोगों ने कैसे पकड़ा? साइमुलेटेड से पकड़ा। बहुत अच्छे, very good. Seven number question, example of homologous organ is, इसमें से कौन है जो होमोलॉगस ऑर्गन का एग्जाम्पल है? Tell me fast. Legs of dog, legs of spider, महागलत। Spider आता है आर्थ्रोपोडा में और डॉग आता है किसमें? डॉग आता है कॉर्डेटा में। वैसे आप बता सकते हो ना स्पाइडर किसमें आता है? स्पाइडर जो है ये किसमें आता है? आर्थ्रोपोडा में आता है। और आर्थ्रोपोडा को कितने फाइलम में बांटा गया है? आर्थ्रोपोडा को सात सब फाइलम में बांटा गया है, सेवन सब फाइलम में बांटा गया है। और जो सेवन सब फाइलम है उसमें से किस सब फाइलम में आता है? तो आप बताएंगे सर चेलीसिरेटा में आता है। किसमें आता है? चेलीसिरेटा में आता है। और ये जो चेलीसिरेटा है इसको कुछ क्लासेस में बांटा गया है, तो किस क्लासेस में आता है? क्या आपको हिंट हिट कर सकता है? अगर हिट कर जाए तो समझ जाइए कि आप हर जगह फिट होने वाले हो। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जी, बिल्कुल सही। तो ये महागलत है और ये तो इतना गलत है कि ना, और ये आर्म ऑफ ह्यूमन और विंग्स ऑफ बर्ड्स दोनों क्या हैं? दोनों होमोलॉगस ऑर्गन है। इनकी उत्पत्ति समान है लेकिन इनके फंक्शन भिन्न है। Next question, primordial soup is a set of hypothetical condition on the ancient earth first proposed by. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताने की कोशिश करिएगा। Primordial soup is set, primordial soup is a set of hypothermal condition. ये हाइपोथर्मल कंडीशन का एक बहुत ही अच्छा सेटअप है। Ancient earth first proposed by, इसे सबसे पहले किसने प्रपोज किया था? उम्मीद करता हूं कि आप में से सब लोगों का आंसर आएगा। इसको आइवानोव्स्की ने प्रपोज किया था। आइवानोव्स्की जिन्होंने वायरस की खोज की थी, उन्होंने इसको, इस सेटअप को लगाया था प्राइमोर्डियल सूप। याद रखिएगा कि प्राइमोर्डियल सूप के सेटअप को किसने लगाया था, आप सभी का आंसर आएगा दिमित्री आइवानोवेस्की ने इसको लगाया था। Alexander Oparin, Dmitri Anuchin, Nikolai Satatsky, एक बिल्कुल गलत है, आपका ए आंसर करेक्ट है। प्राइमोर्डियल सूप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी, प्राइमोर्डियल सूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, यही तो है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है तो आबादी का गलत हो जाता है। Next, which condition can be explained by Lamarckism? Lamarckism ने कौन सी कंडीशन को एक्सप्लेन किया था? How giraffe got their long neck, how human lost their tail, how humans became bipedal, all of the above. Lamarckism में किस चीज का एक्सप्लेनेशन किया गया था? लैमार्किज्म में किस तरीके का एक्सप्लेनेशन किया गया था? तो आप बताएँगे how giraffe got their long neck, सही है। How humans lost their tail, ये भी सही है। हाउ ह्यूमन बिकेम बाइपेडल, दो पैर से चलने वाले कैसे बने, इन सब की बात किसने की थी? लैमार्किज्म में किया गया था। और लैमार्किज्म का ये दोनों पॉइंट आप लोगों का 100% करेक्ट है। बताने की कोशिश करिएगा। 9 क्वेश्चन हो गए, 10वें क्वेश्चन पर चलते हैं। आप बताइएगा दसवें क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन में कितना आपका क्वेश्चन सही हुआ। Observation of species on heavily inspired Darwin's theory of evolution, इसमें से कौन है Darwin theory? Observation of species on heavily inspired Darwin's theory of evolution. Darwin's ने अपनी थ्योरी को कहां पर स्टार्ट किया था? इल्हा दा क्विमाडा ग्रांडे में, या ग्वाटेमाला में, या फैरो आइलैंड पर, या गैलापागोस आइलैंड पर? डार्विन ने कहां पर इस थ्योरी को दिया था? सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा कि डार्विन ने इस थ्योरी को कहां पर दिया था। सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा। तो यहां तक आप लोगों का मामला उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का क्लियर हुआ होगा। इसका सही आंसर सब लोगों का आ रहा होगा गैलापागोस आइलैंड। क्या आ जा रहा होगा? Galapagos island is the right answer. क्या हो जाएगा? Galapagos is the right answer. Observation of species, उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का सही आंसर होगा। क्या आंसर होगा? गैलापागोस आइलैंड। बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। 10 में से उम्मीद करता हूं कि आप में से ज्यादातर लोगों का 10 में से 10 आंसर सही होगा। ज्यादातर लोगों का, कुछ लोग होंगे जो नाइन बाई टेन पर चल रहे होंगे, लेकिन ज्यादातर लोगों का 10 में से 10 आंसर बिल्कुल करेक्ट है। सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, क्लियर टू ऑल। और आप लोगों को सबसे अच्छी बात, सबसे अच्छी इंफॉर्मेशन ये है कि अभी हम लोग डार्विन थ्योरी पढ़ेंगे और चार्ल्स डार्विन की थ्योरी के बारे में समझेंगे। इससे पहले आप सभी लोग अपनी क्लास में लाइव और लाइक को इक्वल करें और हम क्लास को कंटिन्यू करते हैं चार्ल्स डार्विन के थ्योरी से। फटाफट आप लोग अपना काम करें और हम अपने कार्य को शुरू करते हैं। जी 9 राइट, ओके जयप्रकाश सिंह जी बहुत अच्छे, उम्मीद करता हूं कि यहां तक का मामला आप सभी लोगों का क्लियर होगा। 11 नंबर क्वेश्चन भी देख लीजिए। उससे पहले TGT PGT LT biology का हमने फ्रेश न्यू बैच लॉन्च किया है और इस बैच का टारगेट है कि 120 से 140 दिन में आपके कोर्स को वाइंड अप किया जाएगा फुल डिटेल के साथ। और इस बैच से जुड़ने के लिए 8756703588 पर आप ज्वाइन बायो लिखकर भेजें। इस क्लास में आपका शेड्यूल टाइम है 8:30 बजे टैक्सोनॉमी की क्लास होती है, छह बज के पैंतालीस मिनट पर आपकी कॉर्डेट की क्लास होती है, आठ बज के पैंतालीस मिनट पर आपकी bio pin point season 2 की क्लास होती है। ये तीन क्लासेस आप तक रेगुलर पहुंचाई जा रही हैं। आप सभी लोग इन क्लासेस से जुड़ें और अपनी तैयारी को एक बेहतर आयाम दें। अगर आपने सोचा है, अगर आपने सीखा है और जानने की कोशिश की है तो आप सभी लोग यहां तक फटाफट आंसर करें। जी उम्मीद करता हूं कि यहां तक की चीजें आप सभी लोगों की क्लियर होंगी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 11। Question number 11 most important, was considered as missing link between reptiles and birds. इसमें से कौन है जिसे रेप्टाइल्स और बर्ड के बीच में, जिसमें जिसे रेप्टाइल्स और बर्ड के बीच में कनेक्टिंग, कनेक्टिंग लिंक समझा जाता है? और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों का सटीक आंसर आ रहा होगा कि किसे कनेक्टिंग लिंक समझा जाता है। टेल मी फास्ट, फटाफट बताने की कोशिश करिएगा इसमें से सही आंसर क्या है। तो लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है Archaeopteryx is the right answer. 11 number question Archaeopteryx. Next number question, the oldest minerals discovered so far was. जो ओल्डेस्ट मिनरल था जिसको डिस्कवर किया गया था वो ओल्डेस्ट मिनरल कौन था? Which dates back to 4.4 billion years ago. जो 4.4 बिलियन ईयर्स एगो था द ओल्डेस्ट मिनरल, वो ओल्डेस्ट मिनरल कौन सा था? आयरन, जिरकॉन, कैडमियम, सिलिकॉन। तो आप बताएंगे सर आयरन नहीं था, कैडमियम नहीं था, सिलिकॉन नहीं था, वो ओल्ड मिनरल था जिरकॉन। याद रखिएगा, यहीं से याद रखिएगा, इसका सही आंसर है जिरकॉन। जो लोग सिलिकॉन आंसर कर रहे हैं गड़बड़ हो रहा है, आज के बाद ये सही हमेशा करिएगा। इसका सही आंसर है zircon is the right answer. कौन सा राइट आंसर है दोस्तों? Zircon is the right answer. और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का बिल्कुल आंसर सही होना चाहिए।
Pigeon, platypus and panda, ये पिजन है, ये पिजन है, pigeon, pigeon, platypus and panda are, ये सब क्या हैं? पिजन, प्लेटिपस, पांडा, ये होम्योथर्मिक हैं या पोइकिलोथर्मिक हैं या हाइपरथर्मिक हैं या नन ऑफ द एबव। फटाफट बताने की कोशिश करिएगा ये क्या हैं। पिजन, प्लेटिपस और पांडा, ये सब क्या हैं? तो आप बताएँगे सर ये मैमल्स में आते हैं। किसमें आते हैं? मैमल्स में आते हैं। और जब मैमल्स की बात होती है तो ये कैसे होते हैं? ये सब होम्योथर्मिक होते हैं। और आप सबका आंसर आना चाहिए होम्योथर्मिक, मतलब इनके बॉडी टेम्परेचर पर क्लाइमेट का कोई असर नहीं होता, इनका बॉडी टेम्परेचर हमेशा ही उतना बना रहता है, हमेशा इनका बॉडी टेम्परेचर उतना ही बना रहता है। तो इसका सही answer homeothermic. 14 number question, the last common ancestor of human is, human का लास्ट कॉमन एंसेस्टर कौन है? देखते हैं आप में से कितने लोगों का आंसर आता है कि लास्ट कॉमन एंसेस्टर ह्यूमन का कौन है। पान ट्रॉग्लोडाइट्स, होमो निएंडरथेलेंसिस, लीमोरॉइडिया या ड्रोमेसॉरस। बताने की कोशिश करिएगा इसका कॉमन एंसेस्टर, ह्यूमन का लास्ट कॉमन एंसेस्टर कौन है? ह्यूमन का लास्ट कॉमन एंसेस्टर। अगला टारगेट हमारा होगा कि हम आपको ह्यूमन के एवोल्यूशन के बारे में पढ़ाएँ। और जिस, जितने लोगों ने आंसर किया है निएंडरथल, सभी लोगों का गड़बड़ जा रहा है। इसका सही आंसर है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, पान ट्रॉग्लोडाइट्स। लास्ट एंसेस्टर पूछा है, रिसेंट एंसेस्टर नहीं पूछा है, लास्ट पैन ट्रोग्लोडाइट्स, इसका सही आंसर है पैन ट्रोग्लोडाइट्स, इसका सही आंसर है पैन ट्रोग्लोडाइट्स। याद रखना पान खाने वाले, पान खाने वाले एंसेस्टर्स थे जो मोस्ट कॉमन है ह्यूमन के एंसेस्टर। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक की बातें आप सभी लोगों को clear. An example of convergent evolution, convergent evolution का एक बेहतरीन एग्जाम्पल कौन है बताइएगा। कन्वर्जेंट एवोल्यूशन का बेहतरीन एग्जाम्पल कौन है? मतलब आपसे यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पे पूछा जा रहा है analogous. Wings of hawk moths, wings of hawks, teeth of domestic dog, teeth of wolf, wings of geo Geospiza magnirostris, wing of Geospiza fortis, none of the above. तो wing of hawk moths and wing of hawks, hawks समझते हैं, हॉक्स बर्ड को कहा जाता है, और बर्ड किसमें बिलोंग करता है? बर्ड बिलोंग करता है कॉर्डेटा में।
Clear? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एनालॉगी पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। और जितने लोगों ने ए आंसर किया है सभी लोगों के आंसर 100% करेक्ट हैं। 16 number question, on the origin of species was written by, on the origin of species was written by, on the origin of species को किसने लिखा था? बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं कि आप में से ज्यादातर लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा। Tell me fast. On the origin of species 1859 किसने लिखा था? आप बताएँगे सर चार्ल्स डार्विन की किताब है, most most important. 17 number question, when did dinosaurs die off? Dinosaur कब मरा था? When did dinosaur die off? Dinosaur की डेथ कब हुई थी? When did dinosaur die off? 105.1 million years ago, 65.5 million years ago, 75.5 million years ago, none of the above. बताने की कोशिश करिएगा डायनासोर कब मरा था। और उम्मीद करते हैं कि आप में से ज्यादातर लोगों का आंसर आ रहा होगा कि डायनासोर की डेथ हुई थी 65.5 मिलियन ईयर्स एगो, मतलब B is the right answer. और जितने लोगों ने बी राइट आंसर किया है सभी लोगों के आंसर 100% करेक्ट है, सभी लोगों के आंसर 100% करेक्ट हैं। और उम्मीद करते हैं कि इन क्वेश्चंस के माध्यम से आप लोगों ने अपनी चीजों को बेहतर कर लिया, अपने क्वेश्चन के माध्यम से आपने अपनी चीजों को बेहतर कर लिया। अब आप लोग हेडिंग करेंगे, बेहतरीन heading, theory of theory, Charles Darwin theory. आप लोग हेडिंग करेंगे चार्ल्स डार्विन, चार्ल्स डार्विन नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे डार्विन्स थ्योरी। आप लोग अपनी कॉपी से, कॉपी में नोट करें डार्विन्स थ्योरी, जो हम लोगों को आज कॉन्सेप्ट समझना है डार्विन्स थ्योरी। आज हम सीखेंगे डार्विन्स थ्योरी के बारे में, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। डार्विन साहब ने अपनी जो थ्योरी दी थी उसके कॉन्सेप्ट को सीखेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि डार्विन्स थ्योरी को आप लोग बेहतर तरीके से अच्छा कर सके। Pratiksha ji, okay okay Pratiksha ji, thank you a lot. और वो लोग कौन हैं अभी जो अभी तक लाइक की बटन को प्रेस नहीं कर पाए? क्या वो लोग खाना खा रहे हैं, या वो लोग आटा गूंथ रहे हैं, या फिर वो लोग का हाथ बिजी है, वो हाथ से लिखे पड़े हैं? थोड़ा सा 30 सेकंड का विराम दें और लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइव और लाइक को इक्वल करें। Fast and fast, Darwin's theory most important.
हेडिंग करिएगा Darwin's theory most and most important, और हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यहां पर बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। जैसे ही डार्विन थ्योरी की बात आती है, हम चाहते हैं कि आप लोगों को कुछ बातें याद आई, याद आए। क्या याद आए? पहली बात याद आए H M S Beagle, H M S Beagle जिससे डार्विन साहब गए थे। आपको याद आना चाहिए गालापागोस आइलैंड, जिस जहां पर डार्विन साहब गए थे, जहां पर डार्विन साहब गए थे। आपको याद आना चाहिए थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, इसी को थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन के नाम से जाना जाता है। यह भी आपको याद आना चाहिए। अगर आपको ये याद आ रहा है तो समझ जाइए you are going to right way. दूसरा आपको याद आना चाहिए टी एस मैथस, आपको याद आना चाहिए टी एस मैथस, ये टी एस मैथस साहब भी याद आना चाहिए। क्या याद आना चाहिए? टी एस मैथस साहब भी याद आना चाहिए, क्योंकि इन्हीं के काम से, इन्हीं के काम से, इन्हीं के काम से प्रभावित होकर डार्विन साहब ने अपना कॉन्सेप्ट दिया था। टी एस माल्थस भी याद आना चाहिए, थॉमस माल्थस भी याद आना चाहिए, और थॉमस माल्थस के साथ साथ आपको एक नाम और याद आना चाहिए जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एन एस ए। क्या याद आना चाहिए? एन एस ए, एक एसे याद आना चाहिए, An essay on the principle of, on the principle of, एक एसे याद आना चाहिए, on the principle of population. Population most most important, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। An essay on the principle of population, ये किसका वर्क है? आप बताएंगे सर ये वर्क है किसका? ये वर्क है टी एस माल्थस का। टी एस माल्थस साहब एक ऐसी हस्ती थे जिससे चार्ल्स डार्विन, इन्होंने इन्फ्लुएंस किया था। ही इन्फ्लुएंस्ड चार्ल्स डार्विन, इन्होंने चार्ल्स डार्विन को इन्फ्लुएंस किया था, प्रभावित किया था, और इन्हीं के प्रभाव से चार्ल्स डार्विन ने डार्विन थ्योरी दी थी। चार्ल्स डार्विन को इन्फ्लुएंस करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए कि चार्ल्स डार्विन को इन्फ्लुएंस करने वाले वैज्ञानिक टी एस माल्थस थे। डार्विन थ्योरी को जानने से पहले आपको इतनी चीजों का ज्ञान होना चाहिए कि ये सब चीजें क्या हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को इतनी चीजों का ज्ञान भली भांति होगा। फटाफट अपनी कॉपी में इन सारी चीजों को नोट करें, फटाफट नोट करें सभी लोग। जी शिव प्रसाद जी, उम्मीद करता हूं कि क्लियर। जैसे ही कॉपी में नोट करेंगे वैसे ही कई सारी चीजें आपकी आसान हो जाएंगी। फटाफट सभी लोग इतनी बातों को अपनी कॉपी में नोट करें, फास्ट एंड फास्ट, बिना देर किए हुए। उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों ने नोट भी कर लिया होगा। H S M, H M S Beagle, Galapagos Island, theory of natural selection, T S Malthus, Charles Darwin. और एक नाम है, एक नाम से हम आपको और परिचित कराते हैं जिस नाम को आपने बचपन में नहीं बहुत पहले सुना है, हमारी क्लास में ही सुना है, अल्फ्रेड वैलस। अल्फ्रेड वैलस का नाम सुना होगा, अल्फ्रेड वैलस साहब का नाम सुना होगा, अल्फ्रेड वैलस। ये आपको जानना है कि चार्ल्स डार्विन जब आप जानेंगे तो टीएस माल्थस को भी जानेंगे और अल्फ्रेड वेलेस को भी जानेंगे। अल्फ्रेड वेलेस ने अपना एक्सपेरिमेंट कहां किया था आप बताएंगे सर? इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया था मलाय आइलैंड पर, जो इंडोनेशिया के एरिया में पड़ता है। इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट मलाय आइलैंड पर किया था। कभी आपसे पूछा जाए ये कहां से जुड़ा है तो आप बताएंगे ये जुड़ा है इंडोनेशिया से। इसे हम लोग मलाय आर्चीपिलागो के नाम से जानते हैं। अब याद आया, हमने आपको बताया था मार्ची आर्चीपिलागो, मलाय आर्चीपिलागो पर अपना एक्सपेरिमेंट कौन किया था? अल्फ्रेड वेलेस ने किया था। किसने किया था? अल्फ्रेड वेलेस ने किया था। और इन्होंने भूखंड को कई पार्ट में बांटा था, भूखंड को कई पार्ट में बांटा था, लेकिन ये वही कहते थे, ही कंसीडर, ही कंसीडर्ड, ये वही कहते थे, ही considered the point of Charles Darwin. इन्होंने point of, he considered the point of Charles Darwin, इन्होंने चार्ल्स डार्विन ने जो जो कहा उसको सबको हां कह दिया था। मतलब ये चार्ल्स डार्विन के पॉइंट से पूरी तरीके से संतुष्ट थे। ये चार्ल्स डार्विन के पॉइंट से पूरी तरीके से क्या थे? ये पूरी तरीके से आप कहेंगे कि उनके पॉइंट से ये संतुष्ट थे। तो चार्ल्स डार्विन के पॉइंट से कौन संतुष्ट था? तो आप बताएंगे यही संतुष्ट थे। तो आप लोगों के दिमाग में एक शब्द और आ रहा होगा और हम उम्मीद करते हैं कि जरूर आना भी चाहिए, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। आपसे पूछा जाए कि survival of the fittest, survival of the fittest, ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट से कौन संबंधित था? तो आप बताएंगे सर चार्ल्स डार्विन संबंधित थे। लेकिन आपसे कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले survival of the fittest term किसने दिया था, what will your answer? Survival of the fittest term किसने दिया था, जल्दी से बताइएगा। देखते हैं आप में से कितने लोगों का आंसर आता है। Survival of the fittest term किसने दिया था, देखते हैं कितने लोगों का आंसर आता है, जल्दी जल्दी बताइएगा जी। देखते हैं कितने लोगों का आंसर आता है। बिल्कुल चार्ल्स डार्विन ने नहीं दिया था, नो चार्ल्स डार्विन ने नहीं दिया था। अभय कुमार का आंसर आ रहा है सर हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया था, बिल्कुल सही है, स्पेंसर ने दिया था। सभी लोगों को याद होना चाहिए, आपको बताने का ही टारगेट है। इसको दिया था हर्बर्ट स्पेंसर ने। किसने दिया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया था टर्म। जब आपसे पूछा जाए इस टर्म को किसने यूज किया था, तो आप बताएंगे सर इस टर्म को यूज किया था हर्बर्ट स्पेंसर ने। Survival of the fittest term को किसने यूज किया था? Survival of the fittest term को यूज किया था हर्बर्ट स्पेंसर ने। याद रखिएगा इससे कौन संबंधित थे? इससे संबंधित थे चार्ल्स डार्विन, लेकिन इस टर्म को किसने यूज किया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने यूज किया था। उम्मीद करते हैं कि कुछ यहां पर चीजें आप लोगों की बेहतरीन तरीके से रेडी हो गई होंगी। आइए चलते हैं चार्ल्स डार्विन के कॉन्सेप्ट पर। डार्विन साहब ने क्या कहा था? डार्विन साहब तो गैलापागोस आइलैंड पर गए थे और गैलापागोस आइलैंड पर जाने के बाद चार्ल्स डार्विन साहब ने जो अपनी थ्योरी दी थी उसे डार्विनिज्म के नाम से भी जानते हैं, उसे डार्विनिज्म के नाम से भी जानते हैं, डार्विनिज्म के कॉन्सेप्ट पर भी चलते हैं। चार्ल्स डार्विन ने अपनी एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था, चार्ल्स डार्विन की एक पुस्तक थी जिसका नाम था on origin of, on origin of क्या नाम था तो आप बताएंगे sir, on origin of species. एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था ऑन ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। इस पुस्तक का नाम ऑन ओरिजिन ऑफ स्पीसीज था, इन्होंने 1859 में लिखी थी। ये बात याद रखिएगा, चार्ल्स डार्विन ने अपनी पुस्तक ऑन ओरिजिन ऑफ स्पीसीज को लिखा था। चार्ल्स डार्विन इन्फ्लुएंस्ड हुए थे, influenced by the work, influenced by the work, ये इन्फ्लुएंस्ड हुए थे किसके काम से, तो आप बताएंगे by the work of, by the work of T S Malthus, या आप कह सकते हैं थॉमस माल्थस। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है TGT में कि चार्ल्स डार्विन जो थे वो किसके कार्य से बहुत ही ज्यादा प्रभावित हुए थे, तो आप बताएंगे टी एस माल्थस के कार्य से प्रभावित हुए थे। टी एस माल्थस ने क्या कहा था जिन जो इनके कार्य से प्रभावित हुए थे, आप बताएंगे टी एस माल्थस ने पॉपुलेशन पर एक एसे लिखा था। टी एस माल्थस ने an essay on the principle of population लिखा था। उसमें लिखा था, क्या लिखा था, उसमें लिखा था कि जो स्पेसीज होती हैं वो रिप्रोड्यूस करती हैं तेजी से। मतलब अगर हम एग्जांपल समझें कि जो भी स्पेसीज हैं वो रिप्रोडक्शन तेजी से करती हैं और उनके नंबर तेजी से बढ़ते हैं। ऐसे समझिए, आप लोग जानते हैं पैरामीशियम को, पैरामीशियम अपनी संख्या बहुत तेजी से बढ़ाता है। आप जानते हैं बैक्टीरिया को, हर 20 मिनट में बैक्टीरिया की संख्या डबल हो जाती है। आप जानते हैं ह्यूमन बीइंग को, आप जानते हैं खरगोश को, आप जानते हैं स्कॉर्पियन को, आप जानते हैं स्नैक्स को, ये सब रिप्रोडक्शन बहुत फास्ट करते हैं। क्या इनका रिप्रोडक्शन का जो रेट है उसी रेट पर पृथ्वी पर ये हैं? तो आप कहेंगे नहीं सर, जितने तेजी से ये रिप्रोडक्शन करते हैं उतने तेजी से ये अर्थ पर नहीं है। मतलब स्पेसीज रिप्रोड्यूस फास्टली, स्पेसीज तेजी से रिप्रोड्यूस करती है, ओवर प्रोडक्शन करती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अर्थ पर हर जगह स्कॉर्पियन दिख रहे हों, हर जगह स्नैक्स दिख रहे हों, हर जगह रैबिट्स दिख रहे हों, हर जगह आपको बैक्टीरिया दिख रहे हों, हर जगह आपको पैरामीशियम दिख रहे हों। ऐसा नहीं दिखता, ऐसा नहीं दिखता। क्यों नहीं दिखता? क्योंकि जो इन्वायरमेंटल रिसोर्स हैं वो लिमिटेड हैं। इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज क्या हैं? इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज लिमिटेड हैं। तो डार्विन को लगा ओ my God, इसका मतलब कहीं एवोल्यूशन ऐसे ही तो नहीं हुआ।
कि वो रिप्रोड्यूस करते रहे, संख्या बढ़ती रही, नई नई स्पीसीज आती रही। लेकिन नहीं, डार्विन ने कहा कि ये जो रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, इस रिप्रोडक्शन में जितने ऑर्गेनिज्म आ रहे हैं वो सब सरवाइव नहीं कर रहे हैं। जो स्ट्रगल कर रहा है वही सरवाइव कर रहा है। मतलब इन्होंने कौन सा कॉन्सेप्ट दिया? इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया स्ट्रगल एंड एग्जिस्टेंस। मतलब जिसको एग्जिस्ट करना है, जिसको बना रहना है, उसको स्ट्रगल करना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट समझिएगा क्या क्या पॉइंट्स थे। था, थॉमस माल्थस के कौन से पॉइंट से ये डार्विन साहब जो है बहुत ही ज्यादा प्रभावित हुए थे? तो आप बताएंगे कि थॉमस साहब ने कहा था, क्या कहा था? स्पेसीज, जो स्पेसीज होती हैं, species has unlimited, species has unlimited reproductive potential. Species के अंदर अनलिमिटेड रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल होता है, मतलब ये अपनी संख्या बहुत तेजी से बढ़ा सकते हैं। But number of organism remain same. लेकिन आपको क्या देखने को मिलता है? But number of organism, number of organism remain same. Number of organism क्या होते हैं? हमेशा सेम बने रहते हैं। क्यों? क्योंकि जो इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज हैं they are limited. Environmental resources are limited. क्योंकि जो इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज हैं वो कैसे हैं? वो लिमिटेड हैं। Environmental resources are limited. दोस्तों जब इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज लिमिटेड होंगे तो उस कंडीशन में क्या होगा? उस कंडीशन में जो खाना पाएगा वो जिएगा, जो नहीं खाना पाएगा वो मर जाएगा। यही तो होगा ना, यही तो होगा। स्ट्रगल एंड एग्जिस्टेंस में क्या होगा? स्ट्रगल और एग्जिस्टेंस में यही होगा, जो खाना पाएगा वो जिएगा और जो खाना नहीं पाएगा वो क्या होगा? वो मर जाएगा। इसी को उन्होंने क्या कहा था? इसी को उन्होंने कहा था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। इसी को कहा था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। उम्मीद करता हूं कि माल्थस के तीनों पॉइंट आपको समझ में आए होंगे। सभी लोगों के माल्थस के तीनों पॉइंट समझ में आए? एक बार थंब अप करके इशारा करिएगा, बताने की कोशिश करिएगा, तीनों point clear और not, tell me fast. सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, क्लियर? माल्थस के तीनों पॉइंट क्लियर हुए? जी, उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों के बिल्कुल सही आंसर आएंगे और सभी लोग बताने की कोशिश करेंगे कि माल्थस महोदय ने क्या कहा था। अभी तक सिर्फ आप इतना जानते थे कि चार्ल्स डार्विन जो थे वो टीएस माल्थस के, वो टीएस माल्थस के जो पॉइंट थे, पॉस्टुलेट्स थे, उस पॉस्टुलेट पर ये पूरी तरीके से मानते थे। लेकिन आज पता चला कि टीएस थॉमस के क्या पॉस्टुलेट थे, टीएस थॉमस क्या सोचते थे। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। जी, आल सभी लोगों को क्लियर हुआ होगा। और जो लोग लेट से जुड़े हैं सभी लोग लाइक की बटन को प्रेस करें और अपने लाइक को 250 के पार करें। आइए दोस्तों आगे चलते हैं।
जो चार्ल्स डार्विन साहब थे, इनका क्या पास्टुलेट था? चार्ल्स डार्विन साहब क्या पास्टुलेट्स रखते थे? बताने की कोशिश करिएगा कि चार्ल्स डार्विन साहब क्या पास्टुलेट्स रखते थे, चार्ल्स डार्विन को क्या पास्टुलेट था, चार्ल्स डार्विन जो है ये क्या बात सोचते थे। तो चार्ल्स डार्विन का दो पास्टुलेट बिल्कुल किसका था, माल्थस से कब्जा कर लिए थे। पहला था, पहला था ओवर प्रोडक्शन, ओवर प्रोडक्शन। पहला क्या था? पहला था ओवर प्रोडक्शन। चार्ल्स डार्विन किस पर बिलक, ये ओवर प्रोडक्शन कहां से लाए थे? तो आप बताएंगे ये ओवर प्रोडक्शन माल्थस का ही पॉइंट था कि species reproduce more and more, fast and fast. तो मतलब दो पॉइंट वहीं का था। चार्ल्स डार्विन ने, जी चार्ल्स डार्विन ने क्या बताया था? ओवर प्रोडक्शन, वहीं से माल्थस से लिया था। दूसरा पॉइंट बताया था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, दूसरा पॉइंट लिया था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। इनको क्या करना पड़ेगा? स्ट्रगल करना पड़ेगा एग्जिस्टेंस के लिए। तीसरा पॉइंट क्या लिया था? स्मॉल स्केल वेरिएशन। इसमें क्या आएगा? स्मॉल स्केल वेरिएशन देखने को मिलेगा, स्मॉल स्केल वेरिएशन। और चौथा पॉइंट क्या मिलेगा? नेचुरल सिलेक्शन। डार्विन महोदय का जो सबसे फेवरेट था यही था नेचुरल सिलेक्शन। और जो पांचवा पॉइंट था most most important, origin of species, origin of species, most most important. पांचवा पॉइंट ओरिजिन ऑफ स्पीसीज से संबंधित था, नेचुरल सिलेक्शन से संबंधित था, स्मॉल स्केल वेरिएशन से संबंधित था, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस से संबंधित था। आइए दोस्तों समझते हैं, समझते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। कह रहे हैं कि अगर एक जगह पर पैरामीशियम है, क्या है? पैरामीशियम। अगर ये ओवर प्रोडक्शन करेगा तो पैरामीशिया, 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 हर जगह पैरामीशिया, पैरामीशिया, पैरामीशिया। जब एक जगह ढेर सारा पैरामीशिया हो जाएगा दोस्तों तो क्या होगा? इस कंडीशन में यहां पर क्या होंगे? रिसोर्सेस कम होंगे। जब रिसोर्सेस कम होंगे तो इनके बीच में क्या होगा? इनके बीच में स्ट्रगल होगा। क्या होगा? इनके बीच में स्ट्रगल होगा। तो इसमें कौन सरवाइव करेगा? इसमें जो लड़ झगड़ करके खाना पीना खाएगा और बहुत ही स्मॉल स्केल में इसमें वेरिएशन देखने को मिलेगा। जो अपने को हट्टा कट्टा दूसरे से लड़ने वाला, छीन कर खाने वाला होगा, ताकतवर होगा, वही पैरामीशियम सरवाइव करेगा। और जो ताकतवर नहीं होगा वो सरवाइव नहीं कर पाएगा, वो मर जाएगा, डाई ऑफ कर जाएगा। और डार्विन इसी को कहते हैं कि यही है नेचुरल सिलेक्शन। जो नेचर में अपने को एग्जिस्ट कर लिया, सेलेक्ट कर लिया, जिसने नेचर में अपने आप को सेलेक्ट कर लिया, उससे क्या होता है? ओरिजिन ऑफ न्यू स्पेसीज, इससे नई स्पेसीज की ओरिजिन होती है। ओरिजिन ऑफ न्यू स्पेसीज, इससे नई स्पेसीज की ओरिजिन होती है। यही बताता है ओरिजिन ऑफ स्पेसीज के बारे में। उम्मीद करता हूं कि यहां तक का पॉइंट आप सभी लोगों को क्लियर। ऐसे जब इनके बीच में क्या होगा, स्ट्रगल होगा, तो ऐसे स्ट्रगल को हम लोग क्या कहते हैं? ऐसे स्ट्रगल को हम लोग बोलते हैं इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन। इनके अंदर कैसा कंपटीशन होगा? इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन होगा, इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन होगा, इनके अंदर इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन होगा। इन पांचों टॉपिक पर हम लोग कल डिटेल में एक एक साथ चर्चा करेंगे। पांचों टॉपिक पर हम पांचों टॉपिक को आपको बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग क्वेश्चन पर आएंगे। अभी इतना बताइए, एक व्यू डेवलप हुआ कि चार्ल्स डार्विन का कॉन्सेप्ट क्या था और चार्ल्स डार्विन किस पर आधारित कॉन्सेप्ट पर कार्य कर रहे थे। सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, यहां तक की बातें सभी लोगों को समझ में आया या नहीं। Over production, struggle existence, small scale variation, natural selection, origin of species, ये पांच पोस्टुलेट पर आपके चार्ल्स डार्विन का वर्क था। उम्मीद करता हूं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। कल हम इस पोस्टुलेट पर डिटेल में चर्चा करेंगे। आज क्वेश्चन कराने में कुछ टाइम चला गया, कल क्वेश्चन नहीं करेंगे। अब हम लोग क्वेश्चन नहीं करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट को डेवलप करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर लास्ट में सारे क्वेश्चन हम एक साथ करा देंगे। उम्मीद करता हूं कि यहां तक की बातें आप सभी लोगों को डिटेल में समझ आई होगी, किसी को किसी तरीके की समस्या नहीं होगी। दोस्तों, जो लोग अभी तक किसी कारणवश क्लास से नहीं जुड़ सके हैं, वो सभी लोग क्लास से जुड़ने के लिए TGT, PGT, LT biology में फ्रेश न्यू बैच हमने लॉन्च किया है। आप सभी लोग इस बैच से जुड़ने के लिए 8756703588 पर join TGT, join PGT, LT bio लिखकर भेजें और 120 से 140 दिन का कोर्स होगा। आप बेहतरीन तरीके से अपनी प्रिपरेशन करें। एडमिशन की प्रक्रिया रात को 1 बजे तक चलेगी। कितने बजे तक? रात को 1 बजे तक चलेगी। आप सभी लोग तैयार रहें। एडमिशन की प्रक्रिया रात को 1 बजे तक चलती है। आप जब भी फीस पेमेंट करके अपना स्क्रीनशॉट भेजेंगे, आपके ओम सर आपको तुरंत क्लास से जोड़ेंगे। आज के लिए इतना, मिलते हैं कल सुबह 8:30 बजे टैक्सोनॉमी की क्लास में। Thank you to all of you.